मत वाली हो गई धुन सुन गैया बछड़ों को छोड़।
कपिला ही Kapila, Z black Z black Z black. तो आज की वीडियो में आप देख पाएंगे Z Black कपिला गाय और एक साथ चार गायों को वीडियो। तो कोई भी भाई की इच्छा रहती है उन्हें सिलेक्शन के लिए तीन चार गायों के एक साथ फ़ोटो वीडियो चाहिए, तो आज उनके लिए बहुत ही खास वीडियो है। एक साथ चार Z Black गायों की वीडियो फर्स्ट और सेकंड लैक्टेशन के अंदर। तो इनमें से कोई भी भाई अगर एक गाय भी परचेज करना चाहे तो कर सकते हैं, और इकट्ठी तीन से चार गाय लेना भी चाहे तो भी उनके लिए आज सुनहरा अवसर है। तो मैं आपका भाई Subhash Bishnoi आप सभी भाइयों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं, welcome. सभी भाइयों को राम राम, सलाम, सत श्री अकाल। तो जो भी भाई आज चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं वो सबसे पहले आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें और पास में दिए गए घंटी के निशान को ज़रूर से दबा लें, जिससे कि हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप एंजॉय कर सकें। तो आज की वीडियो में आप देख सकते हैं ये सभी गाय सेल के लिए अवेलेबल हैं। Satguru Dairy Farm, गांव केसरीसिंहपुर, डिस्ट्रिक्ट श्री गंगानगर और स्टेट राजस्थान के अंदर चार Z Black कपिला गाय हैं। बहुत ही सुंदर, अति सुंदर कहा जा सकता है इनको। शांत स्वभाव के अंदर है। और Satguru Dairy Farm, गांव केसरीसिंहपुर, डिस्ट्रिक्ट श्री गंगानगर और स्टेट राजस्थान इनको सेल के लिए अवेलेबल करवा रहे हैं। कहीं पर भी आप इन्हें ट्रांसपोर्ट कर कर लेके जा सकते हैं। चारों ही गाय काफ़ी शांत स्वभाव की और काफ़ी अच्छे बॉडी करेक्टर वाली है। बहुत ही शांत स्वभाव की चारों गाय हैं, आप देख सकते हैं। क्योंकि हर भाई की इच्छा रहती है उन्हें सुंदर शांत स्वभाव की Z Black सुंदर ब्रीड क्वालिटी में देसी गोवंश मिले और उनको सिलेक्शन करने के लिए तीन से चार गाय उनको ऑप्शन भी चाहिए, क्योंकि तीन चार गायों में देख के वो अपनी मनपसंद गाय परचेज कर सकते हैं। तो कई भाइयों की इच्छा रहती है, हमें व्हाट्सएप पे मैसेज भी किया है भी जब भी वीडियो डालें तीन चार गायों के एक साथ डालें, जिसमें सिलेक्शन करने में कोई परेशानी ना रहे। जब एक ही गाय की वीडियो होती है और एक ही गाय सिलेक्शन करनी होती है तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये चार गायों की वीडियो आज एक साथ है, बहुत ही सुंदर और सुशील और Z Black कपिला चारों गाय हैं। अगर इनको आप परचेज करना चाहते हैं तो नीचे नंबर दिए जा रहे हैं, इन नंबरों पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं और कहीं पर भी आप ट्रांसपोर्ट करवा सकते हैं। चारों गाय बड़े ही बारीकी से और बड़े ही धीरे धीरे आपको दिखाई जा रही है, जिससे कि आप हर बॉडी करेक्टर, इनके स्वभाव और हर एक चीज़ बड़े ही प्रेम से और आराम से देख सकें। क्योंकि इसीलिए वीडियो की थोड़ी शुरुआती स्पीड थोड़ी कम रखी गई है, जिससे कि आपको देखने में कलर, हम्प के साइज़, गल कंबल, बॉडी करेक्टर, शांत में स्वभाव, ये देखने में किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो।
जिससे आप पूरा अनुमान लगा सकें, पूरे बॉडी करेक्टर देख सकें। तो सभी भाई वीडियो को अंत तक ज़रूर देखा करें। हर वीडियो में पूरी गाय की पूरी डिटेल बताई जाती है और उसके जो भी बॉडी करेक्टर्स हैं वो भी बताए जाते हैं। इसलिए आप हर भाई वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें और वीडियो को एंजॉय करें। जो भी भाई पहली बार वीडियो देख रहे होते हैं वो नीचे लाल बटन पे सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें और आल के निशान पे घंटी को ज़रूर से दबा लिया करें, जिससे कि हर जो नई वीडियो आती है वो आपके जल्द पहुंचे और आप इंजॉय कर सकें। हर भाई वीडियो को शेयर करें। तो आप चारों गायों को मैं एक एक करके खोल के भी दिखाएंगे, चला के दिखाएंगे। तो सभी भाई वीडियो पे बने रहें। आगे वीडियो बहुत इंटरेस्टेड होने वाली है, क्योंकि गायों को जो चला के दिखाया जाएगा, इन्हें इनके जो बॉडी करेक्टर्स हैं वो आपको और भी अच्छी तरीके से दिखेंगे। तो वीडियो आगे चला के स्टार्ट करते तो सभी भाई वीडियो पे बने रहे। और अब भी जिस भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें और पास में दिए गए घंटी के निशान को ज़रूर से दबा लीजिए। तो ये वीडियो स्टार्ट करें। बहुत ही सुंदर सा देसी गोवंश Satguru Dairy Farm में केसरीसिंहपुर सेल के लिए अवेलेबल हो रहा है। अब एक एक गाय आप सभी भाइयों को खोल कर चलाकर भी दिखाई जाएगी, तो सभी भाई वीडियो को अंत तक देखा करें। और इनके अलावा भी अगर आपको राठी नस्ल में साहिवाल रेड कलर की ब्रीड के अंदर थार पारकर या मिक्स ब्रीड में भी कुछ वीडियोस चाहिए तो आप नीचे नंबर दिए जाते हैं। वीडियो में मिक्स ब्रीड के लिए अलग नंबर होते हैं और देसी गायों में अलग से नंबर होते हैं। भैंसों की वीडियो डाली जाती है, तो सभी भाई वीडियो को अंत तक देख लिया करें और हर कॉन्टैक्ट नंबर नीचे दिए जाते हैं। तो इस गाय को खोल के दिखाया जा रहा है। सबसे पहले आप देख सकते हैं बहुत ही ऊंची हाइट की गाय है। सेकंड लैक्टेशन में यानी कि दूसरे ब्यांत में शुद्ध साहिवाल नस्ल की छोटी सुंडी के साथ आप देख सकते हैं। और हम्प का साइज़, गल कंबल का साइज़, हर एक चीज़ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी में। इस बछड़ी ने पहले लैक्टेशन के अंदर 12 लीटर प्लस दूध दिया है। दूसरी बार ये बच्चा देने वाली है और अब की बार इस लैक्टेशन के अंदर ही 14 से 15 लीटर दूध बड़े ही आराम से दे सकती है। अब गाय के बॉडी करेक्टर देख देख सकते हैं, गल कंबल देख सकते हैं, सुंडी का पैटर्न, हम्प का साइज, बहुत ही ऊंची और लंबी ये बछड़ी है और शांत में स्वभाव में भी है, जो कि आपको सबसे पहले दिखाया गया। बहुत ही शांत स्वभाव की बछड़ी है, बहुत ही सुंदर। तो कोई भी भाई इसको परचेज कर सकते हैं। ये बछड़ी लगभग 10 दिन में बच्चा दे सकती है। सेकंड लैक्टेशन दूसरे ब्यांत के अंदर है, अच्छे हम्प साइज़ की है और कोई भी भाई से परचेज कर सकते हैं जी। बहुत ही सुंदर है। इन चारों की जो कीमत होगी वो वीडियो के एंड में आपको ज़रूर बताई जाएगी, तो सभी भाई वीडियो पे बने रहे। नंबर दो पे जो गाय खोल के दिखा रही है आज देख सकते हैं, ये भी सेकंड लैक्टेशन दूसरे ब्यांत की है। गलकंबल आप देख सकते हैं, हम्प का साइज, सुंडी का पैटर्न, छोटा मुठिया सींग है और चारों थनों की बनावट देख सकते हैं कितनी शानदार है। बहुत ही भारी भरकम बॉडी स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा।
भारी गड़कम्बड़ है, हम्प का साइज़ बहुत बड़ा है, अडर क्वालिटी बहुत अच्छी है। इस भी बछड़ी ने पहले लैक्टेशन के अंदर तेरह से चौदह लीटर दूध दिया है। अब की बार ये पंद्रह लीटर तक दूध ये बछड़ी भी दे सकती है। पूरा सुंदर देसी गोवंश है। ये नंबर दो पे था। नंबर तीन पे आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार। ये बछड़ी भी सेकंड लैक्टेशन में है, दूसरी बार में बच्चा देगी। छोटा मुठिया सींग है, बहुत ही शानदार। आप देख सकते हैं हम्प का साइज़, गड़कम्बड़, अडर क्वालिटी। इस बछड़ी में पहली बार 11 से 12 लीटर दूध दिया है, दूसरी बार ये बछड़ी बच्चा देगी और इस लैक्टेशन में ये 14 से लीटर तक दूध दे सकती है। बहुत ही बढ़िया अडर क्वालिटी की है। कोई भी भाई नंबर तीन पे दिखाई जा रही है, इस गाय को भी परचेज कर सकते हैं। अति सुंदर देसी गोवंश Satguru Dairy Farm में आज सेल के लिए अवेलेबल है और चारों Z Black कपिला गाय जी। कोई भी भाई सिलेक्शन करे तो कर सकते हैं और चारों गायों को एक साथ भी अगर आप खरीदना चाहें तो ख़रीद सकते हैं जी। तो नंबर चार पे जो बछड़ी दिखाई जा रही है, ये फर्स्ट लैक्टेशन यानी कि पहले ब्यांत की है और लगभग आठ से दस दिन में बच्चा दे सकती है और पहली बार ही ग्यारह से बारह लीटर दूध बड़े ही आराम से दे सकती है। बहुत ही शांत स्वभाव की है। जैसे फर्स्ट लैक्टेशन के कई भाइयों की इच्छा रहती है भी गर्म स्वभाव में ना हो, लेकिन इस गाय को सबसे पहले आपको टच करके और दिखाया गया बहुत ही शांत स्वभाव में। चारों गाय काफ़ी शांत स्वभाव में, तो कोई भी भाई इन गोवंश को परचेज कर सकते हैं और कहीं पर भी आप ट्रांसपोर्ट करवा सकते हैं। हर जगह के लिए ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी है वो अवेलेबल करवाई जाती है। तो चारों गोवंश कोई भी भाई अगर एक साथ खरीदना चाहे तो जो प्राइस रखा गया वो दो लाख ग्यारह हज़ार रुपये चारों गोवंश का रखा गया। तो एक साथ भी कोई भी भाई परचेज कर सकते हैं और कहीं पर भी आप ट्रांसपोर्ट करवा सकते हैं। चारों गाय Z Black कपिला गाय है। Satguru Dairy Farm में, गांव Kesrisinghpur, डिस्ट्रिक्ट श्री गंगानगर और स्टेट राजस्थान में। तो आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। सभी भाई वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। तो सभी भाइयों को राम राम, सत श्री अकाल, सलाम। तो मिलते हैं दोस्तों आने वाली और एक अच्छी वीडियो के साथ। आज की वीडियो इतना ही, धन्यवाद।